नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड की हेमंत सरकार का दिवाली तोहफा, चार लाख इकतीस हजार परिवारों को मिलेगा घर। झारखंड में कच्चे मकानों में रहने वाले गरीब परिवारों को दिवाली के मौके पर पीएम आवास योजना के तहत आवास का तोहफा मिलेगा। ग्रामीण विकास विभाग ने चार लाख इकतीस हजार परिवारों को प्रधानमंत्री आवास योजना देने की तैयारी शुरू कर दी है। लाभुकों को पहली किस्त के तौर पर एक लाख तीस हजार रुपये दिए जाएंगे। बता दें, पंद्रह नवंबर को राज्य स्थापना दिवस से पहले पीएम आवास योजना के तमाम लाभुकों को पहली किस्त का भुगतान करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। बता दें, राज्य के सभी उपायुक्तों और उप विकास आयुक्तों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए हैं। वहीं दूसरी ओर ससमय मनरेगा मजदूरी भुगतान में झारखंड फिर एक बार देश का अव्वल राज्य बना है। झारखंड ने अब तक छः करोड़ बासठ लाख का मानव दिवस सृजन किया है। मौसम विभाग के वैज्ञानिक डॉक्टर अभिषेक आनंद ने बताया कि दीपावली के बाद ठंड में बढ़ोतरी हो सकती है। अचानक न्यूनतम तापमान में गिरावट आ जाएगी और कड़ाके की ठंड का एहसास होने लगेगा। हालांकि अगले कुछ दिनों तक मौसम शुष्क रहने की संभावना है। बता दें, मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि एक नवंबर तक मौसम शुष्क रहेगा और आसमान साफ रहने की संभावना है। इस दौरान मौसम में कोई बड़े बदलाव की उम्मीद नहीं है। मौसम को लेकर कोई चेतावनी भी जारी नहीं की गई है। दिवाली से मौसम में बदलाव दिखेगा। राष्ट्रीय जूनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप में झारखंड, हरियाणा, चंडीगढ़ व महाराष्ट्र की टीम सेमीफाइनल में पहुंची। ग्यारहवीं नेशनल हॉकी जूनियर महिला चैंपियनशिप के सातवें दिन पहला क्वार्टर फाइनल मैच झारखंड व हॉकी पंजाब के बीच खेला गया, जिसमें झारखंड ने पंजाब को छः दो गोल से पराजित कर सेमीफाइनल में प्रवेश किया। वहीं दूसरे क्वार्टर फाइनल मैच में हॉकी हरियाणा ने हॉकी उड़ीसा को पाँच तीन से पराजित कर सेमीफाइनल में जगह बनाई। वहीं तीसरे क्वार्टर फाइनल मैच में हॉकी चंडीगढ़ ने हॉकी आंध्र प्रदेश को चार एक से पराजित कर सेमीफाइनल में प्रवेश किया। धनबाद के स्कूल ट्यूशन फीस के अलावा नहीं ले सकेंगे अन्य चार्ज। शिक्षा विभाग ने फीस मुद्दे पर धनबाद के निजी स्कूलों को साफ शब्दों में कह दिया है कि वे किसी भी सूरत में मासिक ट्यूशन फीस छोड़कर अन्य मद में फीस नहीं ले सकते हैं। कोरोना से उपजे हालात को ध्यान में रखते हुए राज्य सरकार द्वारा 25 जून 2020 को आदेश आज भी प्रभावी है, इसलिए पब्लिक स्कूल किसी भी परिस्थिति में इसका उल्लंघन नहीं कर सकते। बता दें, सोमवार को धनबाद स्थित दिल्ली पब्लिक स्कूल के सभागार में पब्लिक स्कूलों के साथ जिला शिक्षा पदाधिकारी प्रबला खेस और जिला शिक्षा अधीक्षक इंद्रभूषण सिंह ने बैठक की।
हड़ताल से लौटे नहीं तो हटाए जाएंगे अनुबंध कर्मी। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान के तहत कार्यरत अनुबंध कर्मियों से हड़ताल से वापस लौटने की अपील की है। उन्होंने मंगलवार को कहा है कि हर बात को लेकर हड़ताल पर जाना उचित नहीं है। अनुबंध कर्मी यदि हड़ताल से वापस नहीं लौटते हैं तो सरकार विज्ञापन निकाल कर उनकी जगह नई बहाली पर भी विचार करेगी। उनके पास यह विकल्प है। उनकी हड़ताल से स्वास्थ्य सेवाएं बाधित होने नहीं दी जाएगी। कार्मिक विभाग ने शुरू की नियुक्ति की कवायद। झारखंड में राज्य स्तरीय नियुक्तियों के बाद अब कार्मिक विभाग ने जिलों में कर्मियों की कमी को दूर करने के उद्देश्य से समाहरणालय में रिक्तियों से संबंधित आंकड़े जुटाने की कवायद शुरू कर दी है। कार्मिक प्रशासनिक सुधार तथा राजभाषा विभाग में बुधवार को इस मसले पर राजस्व विभाग के अधिकारियों के साथ एक बैठक आयोजित है, जिसमें सभी जिले से ऐसी रिक्तियों की जानकारी तलब की जाएगी। इस बीच नियमावली बनाने को लेकर चल रही गतिविधियों की समीक्षा भी बुधवार को ही होगी। आदिवासियों के लिए अलग धर्म कोड पर दबाव तेज। आदिवासियों के लिए जनगणना 2021 में अलग धर्म कोड पर दबाव तेज होगा। 2 दिसंबर को नई दिल्ली स्थित जंतर मंतर पर देश भर के विभिन्न आदिवासी संगठनों ने सत्याग्रह करने और धरना देने का निर्णय किया है। इससे पहले राष्ट्रीय आदिवासी समाज सरना धर्म तथा अभियान के राष्ट्रीय प्रतिनिधि सभा की नई दिल्ली में बैठक होगी। संगठन ने हाल ही में यहां संपन्न हुई भाजपा एसटी मोर्चा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में सरना और सनातन धर्म को एक बताने पर आपत्ति जताई है। स्वास्थ्य कर्मियों को तोहफा, दिवाली से पहले सरकार ने दिए चौरानवे करोड़ रुपए। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिन्हा ने मंगलवार को राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान के तहत कार्यरत अनुबंध कर्मियों के मानदेय के लिए चौरानवे करोड़ रुपए की राशि पर स्वीकृति प्रदान कर दी है। इससे राज्य से लेकर जिला व प्रखंड स्तर पर कार्यरत अनुबंध कर्मियों के मानदेय का भुगतान हो सकेगा। इसमें साहिया को मिलने वाली प्रोत्साहन राशि भी शामिल है। बता दें, प्रभारी अभियान निदेशक भुवनेश प्रताप सिंह ने कहा है कि सभी अनुबंध कर्मियों का समय पर मानदेय उपलब्ध कराना प्राथमिकता है। हाई एवं प्लस टू स्कूलों की मरम्मत पर खर्च होंगे सैंतीस पॉइंट पाँच करोड़ रुपए। राज्य के सरकारी हाई स्कूलों एवं प्लस टू स्कूलों की मरम्मत एवं रखरखाव पर सैंतीस पॉइंट पाँच करोड़ रुपए खर्च होंगे। माध्यमिक शिक्षा निदेशक हर्ष मंगला ने इसके लिए कुल सैंतीस पॉइंट पाँच करोड़ रुपए झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद को जारी कर दिए हैं। इस राशि से परिषद द्वारा स्कूलों की मरम्मती, रखरखाव एवं नए कक्ष के निर्माण कार्य किए जाएंगे। बता दें, माध्यमिक शिक्षा निदेशक के अनुसार निदेशालय द्वारा शीघ्र ही दस दस लाख रुपए विभिन्न जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारियों को जारी किए जाएंगे। यह राशि भी स्कूलों के विकास पर ही खर्च होंगे।
झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ पंचानवे है। भारत में तेरह हज़ार चार सौ बहत्तर नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख छप्पन हज़ार तीन सौ सैंतीस है। झारखंड में एक साथ पाँच हजार घरों में छापेमारी, दो करोड़ जुर्माना। झारखंड में ऊर्जा विकास निगम के अधिकारियों ने मंगलवार को बिजली चोरी रोकने को राज्यव्यापी छापेमारी अभियान चलाया। इस दौरान उनचास सौ उनासी परिसरों में छापेमारी की गई। बता दें, छापेमारी में बारह सौ अंठावन स्थानों पर बिजली चोरी की सूचना सही पाई गई। इसके खिलाफ कुल दो सौ छब्बीस पॉइंट सात आठ लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया। वहीं मंगलवार को रांची में पाँच सौ सतहत्तर, गुमला में एक सौ छत्तीस, जमशेदपुर में तीन सौ सत्ताईस, चाईबासा में दो सौ तिरासी, धनबाद में छः सौ अंठावन, डाल्टनगंज में चार सौ बारह, गढ़वा में एक सौ उन्नीस, दुमका में तीन सौ नवासी, साहेबगंज में तीन सौ चालीस, गिरिडीह में एक सौ पचासी, देवघर में सात सौ अंठावन स्थानों पर छापेमारी की गई। सिक्किम से जवान का शव पहुंचा गुमला, दिसंबर में होना था सेवानिवृत्त। सिक्किम में कार्यरत आर्मी तीन बिहार बटालियन के हवलदार सुनील लकड़ा का शव मंगलवार को गुमला पहुंचा। उसके बाद गुमला के चेटर टुकुम टोली स्थित आवास में प्रार्थना और मिसा का आयोजन किया गया। बता दें, सुनील की एक झलक पाने के लिए लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। केंद्रीय योजनाओं के लिए झारखंड में खुलेगा अलग बैंक खाता। झारखंड कैबिनेट की ओर से केंद्र प्रायोजित योजनाओं के लिए अलग से खाता खोलने के वित्त विभाग के प्रस्ताव को स्वीकृति दिए जाने के बाद अब ऐसी योजनाओं के लिए अलग से खाते खुलने शुरू हो जाएंगे। अलग से बैंक खाता होने से केंद्र से प्राप्त राशि और उसकी उपयोगिता की जानकारी एक ही माध्यम से मिल सकेगी। केंद्र सरकार के निर्देश पर पहले से ही ऐसे खातों के लिए राज्यों को निर्देशित किए जाते रहे हैं। झारखंड में भी स्वास्थ्य विभाग के अधीन एनआरएचएम के लिए ऐसा खाता खुला हुआ है। आरएसएस की कार्यकारी मंडल की बैठक 28 से। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की तीन दिवसीय अखिल भारतीय कार्यकारी मंडल की बैठक 28 अक्टूबर से कर्नाटक के धारवाड़ में प्रारंभ हो रही है। बता दें, दो वर्ष बाद पूर्ण उपस्थिति में हो रही इस बैठक में कई विषयों पर चर्चा की जाएगी। इसमें बांग्लादेश में दुर्गा पूजा के दौरान हिंदुओं पर हुए हमले व मंदिरों को तोड़े जाने से राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ काफ़ी चिंतित है। संघ की कार्यकारी मंडल की बैठक में इस पर चर्चा होगी और सबकी सहमति बनी तो संघ कोई प्रस्ताव भी पारित कर सकता है।
रांची के छह दुकानों को नोटिस। कोविड 19 के गाइडलाइन का उल्लंघन करने वाले पर रांची जिला प्रशासन ने कार्रवाई की है। इसे लेकर शहर के विभिन्न दुकानों, प्रतिष्ठानों की इन्फोर्समेंट टीम द्वारा जांच की जा रही है। अंचल अधिकारी शहर अमित भगत के नेतृत्व में कोरोना के दिशा निर्देश के अनुपालन को लेकर लोअर बाजार और डेली मार्केट थाना क्षेत्र में विभिन्न दुकानों, प्रतिष्ठानों की जांच की गई। जांच के क्रम में कोरोना संक्रमण की रोकथाम के लिए जारी दिशा निर्देश का उल्लंघन करने पर संबंधित दुकानों को नोटिस दिया गया। हजारीबाग में हाथी ने पाँच दिनों में ले ली दस लोगों की जान। पिछले 20 दिनों से हिंसक होकर हजारीबाग व गिरिडीह में 10 लोगों की जान ले चुका अकेला हाथी झुंड से बिछड़ा नहीं है, बल्कि उसे निकाल दिया गया था। वर्चस्व की लड़ाई में उसे दल से बाहर जाना पड़ा और इस कार्रवाई से नाराज हाथी हिंसक हो गया। परिणाम सबके सामने है। बता दें, हाथियों के झुंड से अलग हुए हाथी के व्यवहार के अध्ययन में निकल कर सामने आई है। रजरप्पा मंदिर क्षेत्र में हाथियों के झुंड के प्रवेश से दहशत। रामगढ़ के रजरप्पा मंदिर क्षेत्र के जंगलों में हाथियों के झुंड के प्रवेश के बाद दहशत का माहौल कायम हो गया है। मंगलवार के सुबह चितरपुर से होते हुए रजरप्पा मंदिर जाने वाले मार्ग के पहले घाटी में हाथियों का झुंड देखा गया था। इसके बाद करीब दो घंटे तक रजरप्पा मंदिर जाने वाले श्रद्धालुओं के आवागमन को दोनों ओर से पुलिस प्रशासन ने रोक दिया। प्रत्यक्षदर्शियों के अनुसार बताया गया कि चितरपुर से रजरप्पा जाने वाले मार्ग पर मंदिर के पहले घाटी में 10 से 12 हाथियों का झुंड सड़क पर विचरण कर रहा था। रांची में एक महीने में 18 लाख लोगों का हुआ सर्वे, एक सौ तिहत्तर टीबी मरीज निकले। रांची में पिछले 21 सितंबर से 21 अक्टूबर के बीच टीबी मरीजों की खोज के लिए सर्वे किया गया। सर्वे के दौरान चौंतीस हज़ार तीन सौ उन्नीस घरों में पहुंचकर करीब 18 लाख से अधिक लोगों की जांच की गई। इसमें करीब 980 लोग संदिग्ध मिले हैं और मात्र एक सौ तिहत्तर लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है। जिन लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई है, वैसे लोगों को इलाज की सभी सुविधाएं मुहैया कराई जा रही है। रांची के तीस हज़ार चार सौ तिरानवे विद्यार्थियों को सरकार देगी साइकिल। राजधानी के सरकारी स्कूलों के आठवीं नौवीं कक्षा के तीस हज़ार चार सौ तिरानवे विद्यार्थियों को सरकार साइकिल देगी। करीब पचपन प्रतिशत साइकिल छात्राओं को मिलेगी। बता दें, सोलह हज़ार सात सौ छत्तीस छात्राओं और तेरह हज़ार सात सौ सत्तावन छात्रों को साइकिल मिलेगी। कल्याण विभाग द्वारा संचालित इस योजना के तहत अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग और अल्पसंख्यक वर्ग के छात्र छात्राओं को ही साइकिल दी जानी है।
बीएलओ घर पर दे रहे वैक्सीन पर्चा। रांची में दुर्गा पूजा के बाद कोरोना की रफ्तार बढ़ी है। इसको काबू में रखने के लिए जिला प्रशासन का प्रयास है कि केंद्र राज्य सरकार के निर्देशानुसार अधिक से अधिक लोगों को टीका लगाया जाए। इसके तहत जिनका दूसरा डोज बाकी है उन्हें उनकी जानकारी भी उपलब्ध कराई जा रही है। जिस प्रकार वोटर पर्ची घर पर दी जाती है ताकि याद रहे कि उन्हें वोट देना है, उसी प्रकार जो लोग दूसरा डोज लेने के लिए नहीं आ रहे हैं उन्हें बीएलओ, सेविका और सहायिका के माध्यम से जानकारी दी जा रही है। रांची में लंबित है सर्वाधिक केस, डीजीपी करेंगे समीक्षा। झारखंड के सभी जिलों में लंबित कांड, वारंट समेत विधि व्यवस्था से जुड़े अन्य पहलुओं की समीक्षा डीजीपी नीरज सिन्हा बुधवार को करेंगे। बता दें, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सभी जिलों के एसपी व जोनल डीआईजी के साथ समीक्षा रखी गई है। गौरतलब है कि राजधानी रांची में ही सर्वाधिक वारंट व केस लंबित हैं। लंबित केस को चरणबद्ध तरीके से खत्म करने व वारंट के निष्पादन की चर्चा बैठक के दौरान होगी। इसके लिए सभी जिलों ने अपने यहाँ का डाटा भी तैयार किया है। आकांक्षा में 125 छात्र छात्राओं का नामांकन होगा। राज्य में इंजीनियरिंग और मेडिकल की निःशुल्क तैयारी करने के लिए आकांक्षा में 125 छात्र छात्राओं का नामांकन होगा। बता दें, इंजीनियरिंग की तैयारी के लिए 75 और मेडिकल की तैयारी के लिए 50 छात्र छात्राएँ शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे। आकांक्षा की प्रवेश परीक्षा में इंजीनियरिंग के लिए एक सौ तिरासी और मेडिकल के लिए एक सौ नवासी छात्र छात्रा पास किए थे। आकांक्षा के लिए नामांकन की प्रक्रिया जल्द शुरू की जाएगी और एक नवंबर से इसका सत्र प्रारंभ किया जाएगा। विधवा असहाय को पेंशन के लिए राशन कार्ड की जरूरत नहीं, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि विधवा पेंशन के लिए राशन कार्ड आदि की आवश्यकता नहीं रहेगी। जो विधवा असहाय है उनको सरकार की ओर से पेंशन उपलब्ध कराई जाएगी। ये बातें उन्होंने गोड्डा जिले के राजा भिट्टा स्टेडियम में राज्य सरकार की विभिन्न योजनाओं का शिलान्यास एवं उद्घाटन के साथ लाभुकों के बीच परिसंपत्ति वितरण कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कही। साहेबगंज में भी बनेगा एयरपोर्ट। साहेबगंज में भी एयरपोर्ट का निर्माण होगा। इसके लिए झारखंड सरकार ने कवायद शुरू कर दी है। गंगा पुल व बंदरगाह का निर्माण हो जाने के बाद एयरपोर्ट की विशेष जरूरत होगी। यह घोषणा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को जैप ग्राउंड में पत्रकारों से बातचीत करते हुए की है। उन्होंने कहा कि संथाल परगना के लिए 2500 करोड़ रुपए की लागत से मेगा ड्रिंकिंग वाटर प्लान तैयार किया गया है। इसके तहत साहेबगंज के चार ब्लॉक, गोड्डा के नौ ब्लॉक व दुमका के दो ब्लॉक यानी पंद्रह स्थानों पर यहां से गंगा नदी से पाइपलाइन के माध्यम से जलापूर्ति की जाएगी।
झारखंड किसान लोन माफी योजना। झारखंड में किसानों की कर्ज माफी पर ढोल पीटने वाली कांग्रेस समर्थित हेमंत सोरेन सरकार कटघरे में खड़ी नजर आ रही है। बता दें, राज्य में हेमंत सोरेन की अगुवाई वाली सरकार गठन के बाद से अब तक पहले चरण के तय ऋण माफी का महज 25 प्रतिशत किसानों को ही इसका लाभ मिल पाया है, जबकि नए आवेदकों की संख्या भी आठ लाख के पार पहुँच चुकी है। सरकार के तमाम दावों के बावजूद कर्ज के बोझ तले दबे किसान दर दर की ठोकरें खाने को मजबूर हैं। धन्यवाद।